Hello everyone, welcome to Vats Education. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Ampere's Circuital Law. देखो, जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में गॉस लॉ होता है, उसी तरह से मैग्नेटिज्म में हम लेते हैं Ampere circuital law. According to Ampere circuital law, अगर आपके पास कोई क्लोज्ड लूप है, हम एक क्लोज्ड लूप कंसीडर करते हैं और उस पर अगर हम मैग्नेटिक फील्ड का लाइन इंटीग्रल लेते हैं, वो किसके बराबर आएगा? म्यू नॉट टाइम्स कितना करंट फ्लो कर रहा है उस क्लोज लूप से, उसकी वैल्यू उसके बराबर होती है। देखो, line integral of magnetic field means B dot D L around any closed loop. Loop कैसा होना चाहिए? वो क्लोज्ड होना चाहिए। वो किसके बराबर होगा? म्यू नॉट टाइम्स कितना करंट फ्लो कर रहा है उस क्लोज्ड लूप से। ये स्टेटमेंट है Ampere's Circuital Law की। देखो, Ampere circuital law state that the line integral of the magnetic field B around any closed loop is equal to mu naught times the total current I passing through this closed loop. Clear हो गया? इस तरह से इसे मैथमेटिकली हम राइट डाउन करते हैं। और जो आप लूप कंसीडर करते हो उसे हम कहते हैं एम्पीरियन लूप। क्या कहते हैं उसे हम? एम्पीरियन लूप कहते हैं। अब देखो, अगर जिस तरह से अगर हमने जब गॉस थ्योरम की बात की थी तो वहां क्या लेते थे हम? वहां लेते थे हम सरफेस इंटीग्रल, वहां तो था ई डॉट डी एस। और इस केस में हम क्या ले रहे हैं यहाँ पे? Line integral B dot D L ले रहे हैं यहाँ पे। ये किसके बराबर होता था? क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, और ये किसके बराबर है? Mu naught into I. Clear है? अब देखो, आप इस तरह से लोगे इसको, एम्पीरियल लूप को कैसे हम ड्रॉ करते हैं। आपके पास मान लो कोई करंट कैरिंग वायर है, कोई भी सोर्स है आपके पास करंट का, ठीक है। पी पॉइंट पे आपको क्या फाइंड आउट करनी है? मैग्नेटिक फील्ड। तो आप क्या करोगे, पी पॉइंट से क्रॉस करती हुई, अबाउट पी पॉइंट जो है, पी को काटती हुई हम एक क्या लेंगे, एक लूप कंसीडर करेंगे, ठीक है। ऐसे हमने एक लूप कंसीडर कर लेंगे। इस लूप को हम कहते हैं एम्पीरियन लूप। क्या कहते हैं इस लूप को हम? Amperian loop. Now according to Ampere circuital law, अगर इस लूप पे हम मैग्नेटिक फील्ड का लाइन इंटीग्रल लें, मींस बी डॉट डी एल लें, तो वो किसके बराबर आएगा? म्यू नॉट टाइम्स इस लूप के अंदर कितना करंट फ्लो कर रहा है, इस लूप में कितना करंट फ्लो कर रहा है इस लूप से, उसके बराबर उसकी वैल्यू होती है। क्लियर है? इनसाइड इस लूप के। अब देखो यहां पर क्या करेंगे हम, बी डॉट डी एल लेने के लिए क्या करेंगे, means small small elements consider करेंगे। जैसे यहां पे ले लिया, यहां ले लिया, स्मॉल स्मॉल एलिमेंट्स, ठीक है। और वहां पे बी की भी कोई ना कोई डायरेक्शन होगी। अगर अभी हम बी डॉट डी एल हम इस एम्पीरियर लूप का कंसीडर फाइंड आउट करें तो किसके बराबर आता है? म्यू नॉट इंटू आई के बराबर। अब देखो हम इसका प्रूफ करेंगे कि Ampere's Circuital Law जो है, मतलब ये जब हम इसका लाइन इंटीग्रल लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड का, किसी करंट कैरिंग सोर्स के अराउंड, तो क्या उसकी वैल्यू म्यू नॉट आई आती है कि नहीं आती है, हमें ये प्रूव करना है अब। ठीक है, हम किस तरह से प्रूव करेंगे, देखो हम इसका प्रूव करेंगे, हम from infinite long current carrying wire, उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू हमें पता है, हमने कैलकुलेट की थी, ठीक है, उसकी वजह से उसके थ्रू हम प्रूव करेंगे कि अगर हम वहां पे एक एम्पेरियर लूप कंसीडर करें और वहां पे बी डॉट डी एल की वैल्यू फाइंड आउट करें तो क्या उसकी वैल्यू म्यू नॉट आई के बराबर आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक है, ये ये प्रूफ करेंगे। देखो ये इंपॉर्टेंट है, किस तरह से हम प्रूफ करेंगे। देखो, proof for a straight current carrying wire, infinite straight current carrying wire लेंगे हम। फिर वहां देखेंगे कि अगर हम ये लूप, आपके पास एम्पेरियर लूप है, इसे हम कंसीडर कर रहे हैं और वहां पे बी डॉट डी एल की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो क्या वो म्यू नॉट इंटू आई के बराबर आ रही है। ठीक है, अब देखो हमने कंसीडर कर लिया infinite long straight current carrying wire, ये वाली करंट कैरिंग वायर हमने कंसीडर कर ली। ठीक है, अब देखो करंट आई फ्लो कर रहा है यहां से, क्लियर है, ओके। अब हम यहां पे क्या करेंगे, देखो एक एम्पेरियर लूप कंसीडर करेंगे। सबसे पहले एम्पेरियर लूप हमने यहां कंसीडर कर लिया, ठीक है, क्योंकि अब हम क्या कर रहे हैं, हम एम्पियर सर्कुलर लॉ प्रूव कर रहे हैं, उसमें जो लूप है वो क्या होना चाहिए, क्लोज्ड होना चाहिए, तो हमने ये वाला ले लिया। ठीक है, अब देखो अब इस इस वाले में हमें क्या करना होता है, देखो अब हमें बी की डायरेक्शन फाइंड आउट करनी है, क्योंकि हमें क्या करना है यहाँ पे B dot D L find out करना है, तो हमें बी की डायरेक्शन भी पता होनी चाहिए, तभी तो हम line integral of magnetic field find out करेंगे। देखो अगर करंट इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है तो हम क्या यूज करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन फाइंड आउट करने के लिए right hand thumb rule. Current की डायरेक्शन में हमें थंब को प्लेस किया और देखो इस तरह से लग, लग रही है ये, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये वाली होती है, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या हो गई, इस डायरेक्शन में, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और ये क्या आपने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया, सर्कल के फॉर्म में है ये, है ना। अभी सर्कल के फॉर्म में देखो यहाँ पे आपके पास मैग्नेटिक फील्ड ऐसे करके जा रही है एवरी पॉइंट पे, ठीक है। अगर इसकी डायरेक्शन अगर आपको फाइंड आउट करनी हो मान लो इस पॉइंट पे, तो आप क्या करोगे, टेंजेंट ड्रॉ करते हैं हम। मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए क्या ड्रॉ करते हैं हम, इस तरह से ये टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी किसी पॉइंट पे। क्लियर है, मान लो ये पॉइंट पी है आपके पास, ठीक है। अब और क्या चाहिए हमें, B dot D L, D L means हम small small current small small element consider करते हैं ऑफ लेंथ किसके, डी एल, ये आपके पास डी एल लेंथ के हैं स्मॉल स्मॉल, आप यहां भी कंसीडर कर सकते हो।
इस तरह से सब में लेंगे ये, ठीक है। फिर उसके बाद उसको इंटीग्रेट करेंगे हम, ठीक है। डीएल ले रहे हैं, यहाँ पर भी अगर आप मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, अ, फाइंड आउट करना चाहो तो क्या करोगे, टेंजेंट ड्रॉ करोगे इस पे, इस तरह से, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। क्लियर हो रहा है आपको? तो देखो यहाँ एवरी पॉइंट पर, और, और इस वाले, अ, एम्पीरियर लूप में मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू एवरी पॉइंट पे क्या है, सेम सेम वैल्यू होगी मैग्नेटिक फील्ड की यहाँ पे, ठीक है। अब देखो हमें अब क्या फाइंड आउट करना है, B dot D L, because ये क्या कह रहा है देखो, line integral of magnetic field हमें फाइंड आउट करना है, तो means B dot D L, magnetic field और डी एल के बीच में देखो एंगल क्या बन रहा है यहाँ पे, डी एल भी इस, ये, ये है, ये वाला स्ट्रेट लाइन ही हुआ है, हम बहुत स्मॉल लेंथ लेते हैं, ठीक है। और बी की डायरेक्शन भी क्या है इसके, इस तरह से इसको ऐसे टेंजेंशियली है दोनों ये, तो बी और डी एल के बीच का एंगल क्या हो रहा है, जीरो एवरी पॉइंट पे। यहाँ पर भी बी और डी एल के बीच का एंगल क्या है, जीरो। क्लियर है? तो B dot D L, B और डी एल के बीच में एंगल जीरो हो गया, तो B D L cos zero is equal to किसके बराबर आ गया, B D L, because cos zero की वैल्यू क्या होती है, वन। क्लियर है? अच्छा, अब हम यहाँ पे ये वाली वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। देखो अभी हमें ये वाली चीज पता है, देखो according to Biot Savart law the magnitude of magnetic field B due to infinite long straight current carrying wire at point R distance from it. देखो मान लो ये वाला डिस्टेंस कितना है, ये वाला डिस्टेंस कितना है, मान लो ये है आर। हमें पता है यहाँ पे हमने बायोट सावर्ट लॉ से फाइंड आउट किया था infinite long current carrying wire की वजह से पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू। आपको याद है वो वाला केस जिसमें हमने क्या किया था, फाइव वन और फाइव टू की वैल्यू क्या होगी थी, नाइंटी डिग्री, ठीक है। वहां पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या आपके पास आई थी, result mu naught upon two pi I divided by R, ये वाली वैल्यू आई थी। वहां हमने शायद ए कंसिडर किया हुआ है, आर ले लो आप, ठीक है। ये वाली वैल्यू आई थी वहां पे, ये वाली वैल्यू हमें पता है। अब हम क्या कर रहे हैं, देखो हमें एम्पियर सर्किट लॉ को प्रूव करना है, मतलब यहाँ पे हम इस पे अब B dot D L find out करेंगे और उसकी वैल्यू किसके बराबर आनी चाहिए, म्यू नॉट इंटू आई। हम देखेंगे अब वो वाली वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही है। क्लियर है? ओके, तो देखो अब ये एम्पीरियर लूप पे हमने क्या करेंगे, देखो एंगल बिटवीन बी और डी एल का एंगल चाहिए तो उसका एंगल क्या आ रहा है, जीरो, तो आप यहाँ राइट डाउन कर लो। देखो angle between B and dl is zero, दोनों के बीच में एंगल क्या है, जीरो है। तो फिर जीरो है तो देखो अब क्या हो जाएगा, हमें तो क्या निकालना है इसका line integral B dot dl, ये फाइंड आउट करना था। तो अब इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, B dl cos zero, because angle zero है इनके बीच में, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, देखो B dl, because cos zero क्या होता है, वन होता है। क्लियर हो रहा है ये? ओके, अब देखो ये किसके बराबर आ जाएगा, देखो बी की वैल्यू एवरी पॉइंट पे क्या है, सेम है, तो हम बी को कहाँ राइट डाउन कर सकते हैं, बाहर, और ये डीएल आ गया। ठीक है, अब ऐसे डीएल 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 आपने बहुत सारे कंसिडर किए हुए हैं। अब इसकी इंटीग्रेशन करोगे तो हमने पहले भी आ, ये एक्सप्लेन किया हुआ है, तो उसकी वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, इसकी सरकमफ्रेंस के बराबर। हम पूरी लेंथ फाइंड आउट कर रहे हैं ये, ठीक है, तो उसकी वैल्यू क्या होगी, सरकमफ्रेंस क्या होती है सर्कल की, two pi, two pi r, r ये वाला अगर इसका रेडियस आर है तो, ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, बी मल्टीप्लाई बाय क्या आ जाएगी अंदर ये टू पाई आर. हम ऐसे राइट डाउन कर सकते हैं इसको। क्लियर हो रहा है? ओके, ये आ गई किसकी वैल्यू आपके पास, बी डॉट डीएल की वैल्यू। अब देखो बी की वैल्यू हमें पता है, we know B की वैल्यू क्या होती है, बी की वैल्यू है mu naught upon two pi I divided by R. ये वाली वैल्यू हमें पता है। Infinite straight long current carrying wire के लिए पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू ये वाली आती है, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे वाली वैल्यू पुट करो, आपके पास क्या आ जाएगा, ये क्या है B dot D L equal to, B की वैल्यू पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखो mu naught upon two pi I divided by R, ये बी की वैल्यू आगे क्या है टू पाई आर. देखो टू पाई से टू पाई कैंसिल हो रहा है, आर से आर कैंसिल हो रहा है, B dot D L line integral of magnetic field किसके बराबर आ गया, म्यू नॉट इंटू आई के बराबर। देखो यही चीज तो आपको प्रूव करनी थी, हेंस प्रूव्ड। ठीक है, यही तो है Ampere circular law. Line integral of magnetic field किसके बराबर आता है, म्यू नॉट इंटू आई के बराबर। हमने ये प्रूव कर लिया, किसकी हेल्प से, हमने क्या किया, एक long straight current carrying wire consider करी, उस पर हमने क्या किया, एक एम्पीरियर लूप कंसीडर किया, और हमने क्या कहा बी डॉट डी एल उसका जो लाइन इंटीग्रल है उस लूप पे हमने मैग्नेटिक फील्ड का लाइन इंटीग्रल लिया, वो वो किसके बराबर आ गया, म्यू नॉट इंटू आई के बराबर। तो it means ये वाली जो स्टेटमेंट है ये क्या है, ट्रू है। हमने इस तरह से प्रूव कर लिया इसका। क्लियर है? अब नेक्स्ट वाले लेक्चर में हम इसको कुछ इसकी एप्लीकेशंस भी करेंगे। देखो अब हम इसको डायरेक्ट यूज कर सकते हैं, ये इसका प्रूफ हो गया। Means line integral of magnetic field जो है अराउंड एनी क्लोज्ड लूप किसके बराबर होता है, म्यू नॉट इंटू आई। अब हम डायरेक्ट इस रिजल्ट को यूज करेंगे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू को फाइंड आउट करने में। नेक्स्ट वाले लेक्चर में हम इसके एप्लीकेशंस लेंगे। I think आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.